हाई विनर्स आपकी वीडियो में बात करने आया है टेरा क्लासिक या आप बोलें टेरा लूना के बारे में दोस्तों आप भी जानते हैं टेरा लूना का नाम टेरा क्लासिक और ल-U-N-C हो चुका है और जो नया टेरा लूना बना है रिवाइवल प्लान 2.0 उसमें नाम रखा गया है टेरा 2.0 टेरा क्लासिक का प्राइज अगर आप देखे तो थोड़ा सा जरूर बड़ा है लेकिन लगबग 12% अभी भी डाउन है और आई एनर में डॉट के बाद 0 के बाद 10 की सीरीज चल रही है ग्लोबल रेंक 213 बन चुका है और 10 लाग से ज़्यादा वाच लिस्ट में एड़ किया जा चुका है आज की इस वीडियो में सबसे इंपोर्टेंट बात ये करेंगे कि इंडियन एक्सचेंज वजीरेक्स की तरफ से टेरा लूना के फेवर में क्या नए अपडेट्स आये हैं और डूनोन की तरफ से क्या नया ओफीशल ट्विट्स किये गए हैं और ओवर ओल टेरा लूना की सपोर्ट में इस टाइम पर वर्ल्ड की कौन-कौन सी बिगेस्ट एक्सचेंज आ चुकी है जिनोंने ये प्रॉपर ट्विट्ट कर दिया है कि वी आर इन दा सपोर्ट ऑफ टेरा लूना रिवाइवल प्लान टू तो सबसे पहले विजिट करते हैं डूनन जो कि टेरा लूना के फाउंडर है उनका ओफिशल प्रॉफाइल तो डूनन के ओफिशल ट्विटर प्रॉफाइल पर चार घंटे पहले वर्ल्ड की टॉप मॉस्ट एक्चेंज की तरफ से भी प्रॉपर सपोर्ट आ चुकी है तो पॉरपर चेक करेगा उसका क्या परपोजल आया है, होलडर्स को क्या बैनिफिट होने वाला है और प्री अटैग और पोस्ट अटैक होलडर्स को क्या प्रॉफर एड्रॉप दिया गया है या नहीं दिया गया और कितने number of securities को और add किया गया है Terra Luna का ये rebuild plan है future में किस तरीके से काम करने वाला है अगर इसको finally दुबारा से stable coin बनाया जाए तो वो कैसे बनेगा इन सारी terms and condition पर finally पहले सर्टिक जो है उनके efforts को चेक करेगा और उसके बाद finally सर्टिक security leader board की तरफ से भी Terra Luna के revival plan 2 को support मिल जाएगी इसके लब अगर आप लोग एक ओर top exchange की बात करो तो MEXC की तरफ से भी message आ चुका है कि we are in the support of 2.0 इसके बाद अगर आप लोग OKX की बात करो तो OKX की तरफ से भी finally supporting का message आ चुका है it means world की सारी exchange अगर आप देखे इस time पर तो अगर देखे मैं आपको exchange की list दिखाओं और sport के अंदर number 2 पर FTX supporting में है number 3 पर Coinbase, Kraken, KU Coin, Huawei, Bitfinex, Jamini, Gate.io Binance.us, every exchange in the support of Terra Luna plan 2 लेकिन अब हम जानते हैं Indian exchange, Vajir X की तरफ से क्या response आया है क्योंकि आप भी जानते हो आज की date में अगर इंडिया में कोई top most exchange है या सबसे ज़्यादा holders आप बोले या सबसे ज़्यादा investor या trader आप बोले तो वो Vajir X पर है, Vajir X की तरफ से Terra Luna के favor में क्या update किया गया है यह है दोस्तों Vajir X का official Twitter profile जहाँ पर लगबग एक घंटा पहले जो crypto weekly headlines आई है, उसके अंदर लिखा गया है Luna 2.0 has been delayed until May 28, याने की जो आपने आज मेरी सुबह वीडियो देखी होगी जिसमें मैंने आपको बोला है 27th of May, आज की date थी जब Terra Luna ने अपने network launch करने की बात की थी, लेकिन उसको एक दिन के लिए postpone कर दिया गया है, अब finally जो launching है वो कल सुबह 6 बजे 28 मई को नहीं है, और यही update आप लोगों को Vajir X के official Twitter handle पर दिख रहा है, इसके लाब अगर आप बात करें तो Vajir X ने 3 hours पहले Luna से related updates को भी अपने official Twitter profile पर share किया है और उसको जानने के लिए आप लोगों को इस proper article को study करना है तो चलिए इस article पर मैंने click किया और article में क्या लिखा हुआ है, अब हम देखते हैं update on Luna, transfer, ticker change, airdrop, तो Vajir X का ये 4 घंटे पहले एक article publish किया गया है, जिसके अंदर साफ लिखा हुआ है कि जो Luna old है, उसको finally NUNC बना दिया गया है, Vajir X के उपर लेकिन suspend है 27 मई से, आज 27 मई से जो Luna old है, उसकी transfer को suspend कर दिया गया है, और जो enable होगी, वो होगी 31 मई को, यानि कि आप बिनान से जब transfer करते हैं, तो उस transfer को suspend कर दिया गया है, और उस suspend को दुबारा से enable किया जाएगा 31st of May को, यानि कि कल तो होगा Terra Luna launch, लेकिन फिर भी, Vajir X के उपर जो transfer है, जो बनान से amount transfer किया जाता है, उसको जो open किया जाएगा, दुबारा से, वो 31st of May तक किया जाएगा, इसका reason Vajir X की तरफ से आया है, we are currently evaluating the technical feasibility of Terra 2.0 token, इसका सीधा सा reason Vajir X ने बोला है कि पहले हम लोग evaluate कर रहे हैं, technical जो feasibility होने वाली है, वो किस तरीके से Terra Luna 2.0 को support करेगी, और finally, ये पूरी की पूरी technical feasibility को evaluate करने के बाद, Vajir X per 31st May से आपको Binance पर enable मिल जाएगा, यानि कि आप Binance से easily transfer कर सकते हो, LUNC या फिर LUNA, और इसके लावा जो further announcement आने वाली है Vajir X की तरफ से, वो आप लोगों को proper एक नया article बना कर डे दी जाएगी, कही न कहीं पर एक चीज़ ये confirm हो चुकी है, बहुत ज़ादा लोग content को एक दूसरे तरीके से right किया है, कि पहले वो कोई technical issue ना आये Terra Luna के 2.0 revival plan में, तो सबसे पहले वो उसको evaluate करेंगे, क्योंकि लोगों का बहुत ज़ादा भरोसा है Vajir X exchange पर, तो technical feasibility को पूरा analysis या पूरा evaluate करने के बाद, 31st में की date इसलिए डाली है, के बाद आप लोग Terra Luna के official Twitter profile को देखे, तो last update 7 hours पहले ही आया था, इसके ओपर वीडियो आपको already मिल चुकी है, 7 hours के अंदर अभी तक कोई भी update नहीं आया है, हाला कि जो do know है Terra Luna के founder या आप बोले co-founder, वो लगातार जितनी भी exchange उन्हें support करने वाली है plan 2 को उसका लगातार tweet जारी है और वो do know उनके official Twitter handle पर देखने को मिल रहा है, तो कई न कई पर Indian exchange वजीरेस की तरफ से भी support मिल गी, coin DCX की तरफ से मैंने already आपको कल बोला था, coin switch कुबेर का भी कोई update नहीं है, अगर हम देखें एक बार तो coin switch कुबेर का भी चेक कर लेते हैं साथ-साथ और इसके लावा, yes मैंने एक कल आपको नहीं बताया, Indian exchange flit pay की तरफ से भी Terra Luna की support का official tweet कल शाम को आ चुका था, वो मैं कल आपको वीडियो में नहीं बता पाया, तो अब India के अंदर से Sun Crypto, Vajir X, Coin DCX और इसके साथ-साथ अगर आप बात करो, flit pay इन चारों exchange का proper support मिलता हुआ, Terra Luna के drop को, अब इसके बाद हम बात करते है Coin Switch कुबेर की, तो 12 hours पहले regarding Luna AirDrop, इनका bit-fit आ चुका है, ये मैंने बहुत बाद में अभी check किया, so finally, we are watching Terra recovery plan closely, our users are our first priority, and we are working hard to figure out all moving parts, please stay tuned for updates बतलब कही न कही पर Coin Switch कुबेर ने भी ये clear कर दिया है, कि उनके लिए user की priority सबसे ज़्यादा important है, तो finally, बहुत close से, बहुत deeply, Terra Luna की इस recovery phase को देख रहे हैं, rebuild plan को देख रहे हैं, और उनको जब भी लगेगा, तो वो भी आपको next update के बाद, Terra Luna की जो listing है, या Terra Luna की जो trading है, वो आपको Coin Switch कुबेर की तरब से भी own होती दिखेगी, it means इंडिया की पाचो की पाचो जो top exchange है, जिसमें सबसे ज़्यादा holder है, अगर इन exchange में, जिन्हों ने भी invest कर रखा Terra Luna में, उन्हें भी मुझे लगता है, अब घबराने के जूरत नहीं है, जो पैसा उनका waste हुआ है, वो देखते हैं कि Terra Luna post attack holder को कितना airdrop देता है, और वो कैसे distribute किया जाता है, exchange की तरफ से, बाकी उनके holders को, तो इसी updates के लिए, कल तक आप और वेट कीजिए, 28 माई को एक बाद Terra Luna का network launch होने दीजिए, फिर नए update के साथ crypto mark YouTube channel पर जरूर मिलेंगे, thank you so much for watching this video and please do subscribe crypto mark YouTube channel for more updates, thank you so much